नमस्ते जी सभी को। आज हम एक ऐसा अचार बनाएंगे जो बिना तेल के बनता है। ये मेरे पास दो साल से रखा है अचार। दो साल पहले बनाया था मैंने पाँच किलो आम का, और अभी भी ये ऐसा ही है। देखो इसमें बिल्कुल ऑयल नहीं है, आप देख सकते हैं कितना गला हुआ है ये, और दो साल से ये रखा है, मतलब ये बचा हुआ है, बाकी ख़त्म हो। चलो तो चलो शुरू करते हैं बनाना। ये मैंने आम लिए हैं, एक डेढ़ किलो आम है। ये मैंने बारीक छिलका उतार के इनका और काट लिए हैं। इस बर्तन में मैं आम रख लूँगी थोड़े से, उनके ऊपर नमक, फिर थोड़े से आम लगा दूँगी। इसे हमारे यहाँ बोलते हैं कि हम इसको चरा रहे हैं, कि मतलब नमक लगा के रख देते हैं रात को एक दिन के लिए। अगर छिलके सहित होते हैं तो दो दिन के लिए रखते हैं, और अगर नमक मतलब छिलका उतार देते हैं तो एक दिन में ही सॉफ्ट हो जाते हैं, पानी निकल जाता है इनका। तो हम इस तरह इनको रखते हैं। तो मैं ऐसे ही एक लेयर आम की, एक लेयर नमक की, ऐसे ही सबको इनके ऊपर अच्छे से। देखो मैंने नमक लगा के जो भी आम थे मेरे पास बचे हुए वो सब मैं इस पर रख दूँगी, और ऊपर से फिर एक नमक की लेयर दे दूँगी इन पर। और ये अचार उन लोगों के लिए है जो बिल्कुल चिकनाई खाना पसंद नहीं करते, कि हमें अचार तो खाना है लेकिन चिकनाई हमें बिल्कुल नहीं खानी है। और यह परहेज होता है किसी किसी का, भाई जो हार्ट पेशेंट है वो ऑयल बिल्कुल नहीं लेते हैं, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा अचार है। आप अचार खा सकते हैं, मन ना मारे, अचार खाएं अच्छे से। तो इसमें मैंने नमक की लेयर लगा दी है और अब इसको मैं ढक के पूरा एक दिन के लिए रख दूँगी। एक दिन में ये सॉफ्ट हो जाएगा, पानी छोड़ देगा। देखो ये मैंने कल रखा था, आज मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखो ये आम भी बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं, और ये देखो इसने पानी रिलीज कर दिया है। तो ये सारा पानी मैं एक गिलास में छान लूँगी और इसको मैं दो दिन के लिए धूप में सुखा लूँगी। या ये अगर कड़क धूप होगी तो एक दिन में भी सूख जाएगा, पतला पतला करके सुखाओगे, नहीं तो दो दिन में बहुत अच्छा सूख जाता है। तो ये देखो आम भी कितनी सॉफ्ट हो रही है। तो ये जब तक टूटना ना लगे तब तक हम इसे सुखाना है।
आज हम बनाएंगे हींग का आचार।
तो ये मैंने दो दिन सुखाया है, देखो कितने थोड़े से हो गए हैं।
ये मैंने दो दिन सुखा के रख दिए अच्छे से।
तो ये दो दिन मैंने इसको सुखाया है धूप में, अच्छी धूप थी तो बढ़िया सूख गया है। देखो मैं आपको एक टुकड़ा तोड़ के दिखाती हूँ। देखो ये आराम से टूट पा रहा है, तो बिल्कुल भी ये गिल्ला नहीं है। और आप अचार डाल लें तो गिल्ली चीज़ों से परहेज करें, हाथ वाथ सब सुखा के तब डाल लें। ये पानी है जो आम में से निकला था, इतना नहीं निकला था, आधा गिलास पानी निकला था। ये मैंने आरओ का पानी उबाल के अब वो ले लिया है, इसमें इसी में मिक्स कर लिया है ठंडा करके। तो मैंने ये गिलास इसमें डाल लूँगी। देखो नीचे वो आम का ही थोड़ा सा वो जमा हुआ है इसमें। इसमें मैं घर की पिसी हुई लाल मिर्च, ये घर की मैंने घर में ही पीस रखी है, वही लाल मिर्च है जो मैं इसमें डाल रही हूँ। और ये अपना कलर छोड़ देंगी अभी।
और हल्दी भी आप डाल सकते हैं, मैं हल्दी नहीं डालती हूँ इसमें। और इसमें मेन चीज़ होती है हींग। हमारे यहाँ इसको हींग का ही अचार बोलते हैं। तो मैं इसमें अच्छे से दो से ढाई बड़े चम्मच हींग डाल लूँगी, जिसमें इससे अच्छा सा हींग का टेस्ट आए। जब भी डब्बा खोलें एक अच्छी सी खुशबू आए हींग की। और इसे चम्मच की सहायता से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक ये बिल्कुल सॉफ्ट नहीं हो जाती, जो हमारी आम भी है सूखी हुई। तो इसको बिल्कुल हमें सॉफ्ट करना है। चाहे तो आप हाथ से भी मिला सकते हैं, मैं हाथ से इसलिए नहीं मिला रही, फिर मिर्च लग जाती है हाथ में, तो इसलिए मैं चम्मच से ही इसको दबाते हुए अच्छे से सॉफ्ट कर लूँगी। देखो, और मिर्चों ने भी अपना कलर छोड़ दिया क्योंकि वो खटाई के साथ मिली है ना, तो देखो कितना गाढ़ा पानी हो गया ये। और वो पानी नमक का था और मिर्ची है, नमक एक्स्ट्रा डालने की आपको इसमें ज़रूरत नहीं है, जो हमने अम्बी चराने में डाला था वही इसके लिए काफ़ी होगा नमक। तो आप इसे अच्छे से तब तक मिलाएं जब तक ये आम भी बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए। देखो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं। अब मैं इन्हें एक डब्बे में भर दूँगी और सारा आप अच्छे से इसे डब्बे में फिल कर लें। और डब्बा मैंने ये धूप में सुखा लिया था धोने के बाद। बस अचार के बर्तनों का यही है, उनमें गिल्ली चम्मच ना लगाओ और गिल्ले बर्तन ना हो, बिल्कुल पानी का हाथ आपके भी हाथ पानी के ना हो, तो अचार आपका बिल्कुल ख़राब नहीं होता, हमेशा सही रहता है। तो मैंने इसमें कर दिया, थोड़ा अच्छे से मैं इसको दबा दूँगी। और अभी जो हमने इसमें पानी डाला, मेरे पास वो थोड़ा सा पानी बचा हुआ है अलग उसमें, तो इस पानी को मैं इसमें ही डाल के और अच्छे से हिला के, क्योंकि हींग थोड़ा सा नीचे चिपका हुआ रह गया था तो वो मैं इसी में डाल दूँगी। और ये आप 10 से 15 दिन बाद खा सकते हैं, चाहे तो आप धूप दिखा सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही कहीं भी रख दें इसको अंधेरे से में, थोड़ा किसी अलमारी में पीछे की तरफ, ताकि आप रोज़ ना देखें इसको। तो ये बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। देखो कितना अच्छा अचार अभी देखने में अच्छा लग रहा है, ये बन के निकलेगा ना बहुत अच्छा होगा। और ये अभी मैं आपको दिखाती हूँ जो मेरा पहला रखा है, ये अभी मैंने आपको पहले भी दिखाया। देखो ये मैंने दो साल पहले डाला था, तो ये कितना अच्छा है, बिल्कुल ऑयल नहीं है। और इसे आप पराठों के साथ, पूरी के साथ, किसी के साथ चाहिए खाइए। और बहुत खट्टा सा इतना चटपटा लगता है ये खाने में। और देखो बिल्कुल ऑयल नहीं है इसमें, एक भी बूंद ऑयल नहीं डालते हम। और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता, ऐसे ही रखा था, ऐसा ही ये हो जाएगा रेड रेड कलर का। तो बनाइए आप भी, अगर आपको पसंद आता है तो बनाइए। ऐसे ही बनाते हैं हमारे यहाँ हींग का अचार, आपके यहाँ पता नहीं कैसे बनाते होंगे, और इसके इसको हमारे यहाँ हींग का अचार बोलते हैं। तो चलिए अभी मैं आपके साथ एक और अचार की रेसिपी शेयर करती हूँ, वो है मिर्च का अचार। तो हम मिर्च का अचार बनाएंगे। ये सब मैंने मिर्च वगैरह काट के रख रखी है और ये कढ़ाई रख रखी है गैस पे। इसमें मैं थोड़े से खड़े मसाले भून लूँगी, जिसमें मैंने डाला है धनिया, सौंफ और अभी मैं डाल दूँगी इसमें जीरा थोड़ा सा। और मैं ऐसे ही अंदाजे से डाल रही हूँ, कोई नाप नहीं है, आप एक एक चम्मच ले सकते हैं। आधा किलो मिर्च है, दो चम्मच जीरा डाल दिया है, एक चम्मच मेथी डाल दी है। इसको मैं थोड़ा सा अच्छे से भून लूँगी। और अब ये भुन सी गए हैं तो इसमें मैं राई डाल दूँगी, क्योंकि थोड़ी सी ये भी गर्माहट ले लेगी। तो भूनते इसलिए हैं कि थोड़ा गिल्लापन, नमी कुछ हो मसालों में तो वो ख़त्म हो जाए। और ये मसाले हल्के से रोस्ट हो गए हैं, ये मैंने अलग निकाल लिया, इसमें थोड़े ठंडे हो जाएंगे। पर फिर मैं इन्हें मिक्सी में ग्राइंड कर लूँगी। अब इसमें मैं गर्म थी कढ़ाई, इसी में ऑयल डाल दूँगी और ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी हींग। ये मसाले मैंने ग्राइंड कर लिए हैं देखो, और इसमें ऑयल भी गर्म हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे हींग। अच्छे से गर्म हो रहा है ना देखो, गैस ऑफ कर देंगे अब। और ये डाल दिया मैंने इसमें एक चम्मच हींग। हींग डालने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा, ये बैलेंस हो जाता है इसका, वो मतलब गर्माहट ज़्यादा नहीं होना चाहिए वरना तो जल जाते हैं हमारे मसाले। अब मैंने इसमें दो चम्मच हल्दी डाली है और ये दो चम्मच तो सादा नमक है जो हम खाने में खाते हैं, और एक चम्मच था काला नमक, बड़े चम्मच थे। और ये जो मैंने मसाले थोड़े से हल्के से दरदरे कर लिए हैं जो मैंने रोस्ट किए थे, वही वाले ये मसाले हैं, वो भी मैंने डाल दिए हैं। और मिर्च के अचार की रेसिपी मैंने थोड़े दिन पहले शेयर की थी आपके साथ, पता नहीं आपने देखी है नहीं मेरे channel पे, लेकिन मेरे यहाँ वो अचार ख़त्म हो गया तो मैं आज बना रही थी, तो सोचा आपके साथ शेयर करूँ। ये हींग का और मिर्च का अचार मैंने दोनों साथ साथ ही बनाए हैं, तो मैं चलो थोड़ा सा ये भी आपके साथ शेयर कर लेती हूँ, जिन्होंने नहीं देखा वो भी देख लेंगे। और ये मैंने इसमें मिर्च डाल के ना अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब लास्ट में मैं इसमें थोड़ा सा डाल दूँगी विनेगर। पिछली बार मैंने काले वाले सिरके से बनाया था, वो भी बहुत टेस्टी बना था। इस बार मैं सफ़ेद वाले से बना रही हूँ क्योंकि सबके पास काले वाला अवेलेबल नहीं होता, लेकिन ये वाइट वाला सबके पास मिल जाता है। तो ये देखो ये बिल्कुल ठंडा हो गया है, लेकिन अभी भी हल्की सी गर्माहट नहीं रहनी चाहिए बिल्कुल भी। तो आप इसे जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए, आप एक कांच की बोतल में इसको ट्रांसफ़र कर दें और इसे रख दें। इसको आप दो तीन दिन बाद खा सकते हैं। हमारे यहाँ तो नेक्स्ट डे इसको खाना शुरू कर देते हैं और ये हमारे यहाँ बहुत जल्दी ख़त्म होता है क्योंकि हमारे घर में सभी को ये अचार बहुत पसंद है इस तरह बना हुआ। तो बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ बांटिए और कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा। मिलती हूँ फिर अपनी किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।